Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको designer jacket कटिंग करना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर क्रेप का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड में बिछाना है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 25 इंच की रखी है। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी ऊपर से शोल्डर के लिए हम साढ़े सात इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाने वाले हैं। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी ऊपर से एक निशान हम चौदह इंच पर लगाएंगे कमर की चौड़ाई के लिए। यहाँ से हम कमर का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी कमर का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। कमर का फोर्थ पार्ट करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। और नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। हिप का फोर्थ पार्ट करना है और दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी हम साइड से भी लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी नीचे से ऊपर की तरफ हम चार इंच पर निशान लगाएंगे। तीन या फिर चार इंच पर हमें नीचे से ऊपर की तरफ निशान लगा देना है। और जो हमने निशान लगाया है उस निशान को जहाँ तक हमने लंबाई रखी है वहाँ तक हमें इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। ये नीचे का शेप कुछ इस तरह से आएगा। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए तीन इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाने वाले हैं तो गले की चौड़ाई हमें तीन इंच ही लेनी है। और पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें एक इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हम तीन इंच पर या फिर साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे। और पीछे के गले में हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे और आगे के गले के लिए हमें इसमें वी शेप ड्रॉ कर देना है। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है।
तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे। एक पार्ट को हमें इसमें से निकाल लेना है और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी ये हमारा फ्रंट का पार्ट है, तो फ्रंट पार्ट में हमें सेंटर में कट लगाना है, क्योंकि हम इसे जैकेट की तरह से बनाने वाले हैं तो फ्रंट पार्ट में हम सेंटर में कट लगा देंगे। तो देखिए मैंने कट लगा दिया है और फ्रंट के दो पार्ट है। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और स्लीव की जो लंबाई है वो मैंने अठारह इंच की रखी है और ऊपर से जो स्लीव की चौड़ाई है वो मैंने साढ़े आठ इंच की रखी है। अभी हम कैप स्लीव की लंबाई के लिए तीन इंच पर निशान लगाएंगे। बंद वाली साइड से भी हमें तीन इंच पर निशान लगा देना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है तीन इंच पर निशान लगाते हुए। अभी हम खुली हुई साइड से दो इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जैसे हम नॉर्मल स्लीव में शेप ड्रॉ करते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें इसमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से जो हमारे स्लीव की चौड़ाई है वो साढ़े आठ इंच की है, तो हम पूरी स्लीव की चौड़ाई रखेंगे। अभी बंद वाली साइड से हमें तीन इंच पर एक निशान लगाना है। ये निशान हमें बंद वाली साइड से ही लगाना है तीन इंच पर। और जो हमने निशान लगाया है उस निशान को जहाँ तक हमारी लंबाई है वहाँ तक हमें इस तरह से तिरछी लाइन में एक्सटेंड कर देना है, कुछ इस तरह से। अभी जहाँ पर हमारी स्लीव है वहाँ से हम हल्की सी एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे आधा इंच का गैप रखते हुए। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव की भी कटिंग कर दी है और ये स्लीव का शेप कुछ इस तरह से नज़र आएगा। तो सबसे पहले हमें बैक का पार्ट सीधा रखना है और उसके ऊपर फ्रंट के दोनों पार्ट हम उल्टे रखेंगे और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। फ्रंट के दोनों पार्ट हमें उल्टे रखने हैं और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेने हैं। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं। अभी हम इसमें पट्टी अटैच करेंगे। तो मैंने ये पट्टी ली हुई है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने पाँच इंच की रखी है और लंबाई उतनी ही लेनी है जितनी हम आगे वाले पार्ट में इसे अटैच कर सके। उस अभी इस पट्टी को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो पूरी पट्टी को हमें इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है और इसके बिल्कुल नीचे किनारे पर हमें एक सिलाई लगा देनी है पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए। तो देखिए मैंने पट्टी में सिलाई लगा दी है। अभी आप चाहे तो इसे प्रेस लगाकर सेट भी कर सकते हैं, तो इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छे से आएगी। अभी हमें टॉप का पार्ट उल्टा रखना है, तो ध्यान रहे टॉप पार्ट को हम उल्टा ही रखेंगे और उसके ऊपर हम पट्टी को रखेंगे और इसके ऊपर हम पिंस लगाएंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। तो पूरी पट्टी के ऊपर हमें इस तरह से पिंस लगा देनी है और ध्यान रहे टॉप का पार्ट हमें उल्टा ही रखना है और जहाँ पर हमने वी शेप कट किया था गले का, वहाँ पर हमें इसे अच्छे से सेट करते हुए इसमें पिंस लगा लेनी है। आप चाहे तो यहाँ पर पतली सी प्लेट्स भी बना सकते हैं, लेकिन इसे हम ऐसे ही अटैच करेंगे तो भी इसका शेप बहुत ही अच्छे से आ जाएगा। उसके बाद हमें पूरी पट्टी को इस तरह से रखते हुए इसमें पिंस लगा देनी है। दोनों साइड पर जहाँ पर हमारा वी शेप है वहाँ पर हम इसे अच्छे से सेट करते हुए पिंस लगाएंगे। तो पूरी पट्टी में हमें पिंस लगा देनी है। उसके बाद हम इसमें सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हमें पूरी पट्टी में इस तरह से सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जहाँ पर हमारे दोनों साइड का वी शेप है वहाँ पर हम छोटा सा कट लगा देंगे ताकि हमें पट्टी को पलटने में आसानी हो। तो दोनों साइड पर हमें अच्छे से छोटा सा कट लगा देना है और कट लगाते वक्त ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। उसके बाद जो हमारा पूरा राउंड नेक है उसके ऊपर भी हम कट लगाएंगे। पूरे नेक के ऊपर हमें कट लगा देने हैं। उसके बाद ये जो पट्टी है उसे हमें इस तरह से सीधा कर लेना है और इस पट्टी के ऊपर हमें कवर सिलाई लगानी है। तो पट्टी में हम सिलाई नहीं लगाएंगे, पट्टी के साइड में जो हमारा टॉप वाला पार्ट है उसके ऊपर बिल्कुल किनारे से हमें इसमें सिलाई लगानी है। पट्टी को सीधी साइड पर इस तरह से करना है और उसके बाद जो हमारा टॉप का पार्ट है उसमें हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। इससे क्या होता है, हमारा जो कॉलर है वो अच्छे से सेट हो जाता है, इसलिए हमें सिलाई लगानी बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद ये जो हमारा कॉलर है इसे हम सीधी साइड पर पलट देंगे। इस तरह से हमें पूरी पट्टी को सीधी साइड पर पलट देना है और पलटने के बाद हम इसके ऊपर प्रेस लगाकर इसे सेट कर लेंगे तो ये बहुत ही आसानी से सेट हो जाता है। इसमें आपको साइड में सिलाई लगाने की भी ज़रूरत नहीं होगी, आपको सिर्फ इसे प्रेस से सेट कर लेना है। अभी इसे हम खुला ही रखने वाले हैं। अगर आप इसे टॉप की तरह पहनना चाहते हैं तो साइड में आप इसे दोनों साइड पर हुक्स एंड आईज अटैच कर सकते हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे तो सिंपली हमें स्लीव को उल्टा रखना है और सेंटर से ही हम स्लीव को इसमें सिलाई लगाएंगे। सेंटर से ही स्लीव को रखते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है।
उसके बाद हम दूसरी साइड पर भी स्लीव अटैच करेंगे तो स्लीव को हम सेंटर से ही उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। अभी इसे हमें उल्टा कर लेना है। टॉप पार्ट को हम उल्टा कर लेंगे। उसके बाद जो हमारी स्लीव है वहाँ पर हमें नीचे से ऊपर की तरफ पर पाँच या फिर छः इंच पर निशान लगाना है। जितना भी आप नीचे की तरफ से खुला छोड़ना चाहते हैं उतना आप निशान लगा सकते हैं। तो मैंने छः इंच पर निशान लगाया है। अभी जहाँ तक हमने निशान लगाया है उसके नीचे ही हमें इसमें सिलाई लगानी है, दो इंच का गैप रखते हुए। उसके बाद जो नीचे वाली बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए इसे सिलाई लगा देनी है। जैसे हम चाक को फोल्ड करते हैं कुर्ती में, उसी तरह से हमें इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद जो स्लीव की किनारे वाली बॉर्डर है उसे भी हम सिंपली डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे। अच्छे से शेप देते हुए हमें इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगानी है। और इसी तरह से दूसरी साइड के स्लीव में भी हम छः इंच पर निशान लगा लेंगे। और जहाँ तक हमने निशान लगाया है उसके नीचे की बॉर्डर को हम फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। और नीचे हम दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेंगे और इसकी किनारे की बॉर्डर को भी हम फोल्ड कर लेंगे। स्लीव की किनारे की बॉर्डर को भी हमें फोल्ड कर लेना है। उसके बाद जो हमारा टॉप वाला नीचे वाला बॉर्डर है उसे भी हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो नीचे से हमारा त्रिकोण वाला शेप है तो अच्छे से हमें एडजस्ट करते हुए इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग भी कर ली है और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी आप चाहे तो इसे जैकेट की तरह भी पहन सकते हैं या फिर अगर आपको इसे शर्ट की तरह पहनना है तो दोनों साइड पर जो रेडीमेड हुक्स एंड आइस आते हैं वो आपको इसमें अटैच करनी होगी। तो एक साइड हम इसमें हुक्स अटैच कर लेंगे एंड दूसरी साइड हम इसमें आइस लगा लेंगे। तो आपको इसमें रेडीमेड हुक एंड आइस ही लगानी होगी। और इसी के साथ ही हमारा designer jacket बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
के।
और अगर आप वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, मैं ज़रूर से उसका रिप्लाई करूँगी। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.